Hi guys, welcome back to my YouTube channel. और I hope आप लोगों की लाइफ बहुत अच्छी चल रही होगी और बहुत लंबे टाइम बाद मैं एक फुल वीडियो अपलोड कर रही हूँ अपने चैनल पे। बाय the way मैं बता दूँ, मैं अपने मायके आई हुई हूँ और प्लीज़ प्लीज़ मिसअंडरस्टैंड मत कीजिएगा। रूम की ये हालत तो बिल्कुल नहीं थी, ये मेरा ही किया धरा है। सफाई करने के चक्कर में काम कितना कैसे फैल गया मुझे खुद भी पता नहीं चला, लेकिन अब इसे सही करना तो मेरी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो जल्दी शुरू करते हैं।
सो, अभी गाइस रूम की हालत बहुत बुरी है और परसों हम लोगों ने सफाई करना शुरू किया था। सो, अभी मैं सफाई करने वाली हूँ क्योंकि मम्मी बेबी के साथ में है और उसको नहला रहे हैं। तब तक मम्मी कह रहे हैं कि तू कर ले घर का काम। सो, चलो स्टार्ट करती हूँ। काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है क्योंकि सिर्फ ये रूम नहीं है, ऊपर वन वन और टू टू रूम्स और हैं। सो चलो देखते कितना टाइम लगता है मुझे। स्टार्ट करती हूँ फटाफट।
सो झटपट से मैं यहाँ पे शुरू हो गई काम करना क्योंकि मम्मी मेरे बेबी को नहला रहे थे। सो मैंने सोचा थोड़ी सी फुर्सत है मेरे पास, काम कर लेती हूँ क्योंकि वैसे भी फेस्टिवल सीज़न है, दिवाली आने वाली है। सो मैंने सोचा मम्मी के साथ थोड़ा सा सफाई करवा दूँ। वैसे तो मैं दिवाली से पहले ही चली जाऊँगी, बट मम्मी के साथ काफ़ी हेल्प हो जाएगी साफ़ सफाई में। मुझे साफ़ सफाई करना बहुत पसंद है क्योंकि मेरे पापा बचपन से बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे साफ़ सफाई को लेके और कहीं ना कहीं वो हैबिट हमारे अंदर भी डेवलप हो गई। मुझे एकदम मेंटल डिप्रेशन होने लगता है जब भी मैं गंदगी देखती हूँ, क्योंकि हमारे घर के मर्द बहुत ज़्यादा घर में एक मकान को बनाने में उनका बहुत बड़ा हाथ होता है और हम लेडीज़ का भी पूरा हाथ होना चाहिए कि उनकी मेहनत को हम कंटिन्यू करें, उनकी मेहनत को ऐसे ज़ाया ना होने दें। क्योंकि मकान तो हर कोई बना लेता है, लेकिन मकान को घर बनाना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है। बहुत मेहनत करते हैं, चाहे वो हमारे पापा हो, हमारे हस्बैंड हो या कोई भी हो, वो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं घर बनाने में और मैंने उस मेहनत को देखा है। ये मैटर नहीं करता आपका घर बड़ा हो छोटा हो, मैटर करती है हमारी थिंकिंग, हम उस घर को कैसे रखते हैं, कैसे मेंटेन करते हैं, बस वही सब चीज़ें मैटर करती हैं। तो बस यही सब चीज़ें ध्यान में रखते हुए मैं घर का काम कर रही थी और मैंने बेडशीट पूरे बेड पे बिछा दी है। और ये जो कपड़ा बाय the way मैं यहाँ पे बिछा रही हूँ, ये क्रोशिया डिज़ाइन है जो मेरे मम्मी ने बनाया है। मेरे मम्मी बहुत ज़्यादा क्रोशिया डिज़ाइन बनाते थे, लेकिन अभी उन्होंने ये सब चीज़ें स्टॉप कर दी हैं क्योंकि उनकी आई साइट वीक हो चुकी है। और सही है क्योंकि उम्र के साथ में चीज़ें एक जैसी नहीं रहती हैं। सो जो चीज़ें हमारे लिए सही नहीं हैं उन्हें हमें स्टॉप कर देना चाहिए, भले ही हमारा कितना ही इंटरेस्ट क्यों ना हो उन चीज़ों में। तो मैंने सोचा था आज मैं सफाई पूरा फिनिश कर दूँगी, बट ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि बहुत सारा काम था और मुझे आज momos बनाने थे क्योंकि मेरा तो बहुत मन था आज momos खाने का एंड लंच टाइम होने वाला था। सो मैंने काम को थोड़ा सा आज विराम दिया है और इस काम को आगे कंटिन्यू करूँगी। तब तक मैं किचन में चलती हूँ और momos बनाने की तैयारी शुरू करती हूँ।
सो, अभी दोपहर के डेढ़ बज रहे हैं और हम लोग यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं momos बनाने की। तो मैं यहाँ पे वेजेस कट कर रही हूँ। सबसे पहले ये कैबेज है जो कट कर रही हूँ। थोड़ी बहुत मैंने ये कट कर ली है। बाकी हम तैयारी कर रहे हैं चटनी के लिए। चटनी के लिए यहाँ पे टमाटर बॉईल हो रहे हैं। ये मिर्ची सोक करके रखी है और हम लोग बनाने वाले इससे रेड चटनी momos के लिए। तो टमाटर गाइस हो गए हैं बॉईल तो इन्हें हम लोग निकाल देते हैं। और निकालने के बाद ठंडे होने देते हैं, तब हम इसका छिलका रिमूव करेंगे।
आज मेरा momos खाने का बहुत ज़्यादा मन था और नियर बाय में कोई भी चाइनीज़ फ़ूड की अच्छी शॉप नहीं है और momos लेने के लिए बहुत ज़्यादा दूर जाना होता तो मैंने सोचा चलो घर पे ही बना लेते हैं। टाइम लग जाता है काफ़ी ज़्यादा क्योंकि बहुत स्टेप्स भी रहते हैं, लेकिन फिर भी मैंने आज तो सोचा ही था कि कुछ भी हो जाए momos तो मैं आज बना के ही रहूँगी। तो यहाँ पे वेजेस ही कट कर रही हूँ और कैरेट मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ। मैंने सिर्फ कैरेट और कैबेज ही कट किया है, बाकी और कोई सब्ज़ी इसमें ऐड नहीं की है। हालाँकि बहुत सारे लोग प्याज भी डालते हैं और भी बहुत सारी वेजेस यूज़ करते हैं, बट मुझे momos की स्टफिंग सिंपल ही पसंद आती है। सो यहाँ पे स्टफिंग तो हमारी रेडी है। इसमें लगाएंगे हम एक तड़का, जिसके लिए मैंने कढ़ाई में लिया है रिफाइंड ऑयल और ऑयल जैसे ही गर्म हुआ मैंने इसमें डाला है बारीक, एकदम बारीक चॉप किया हुआ मैंने गार्लिक ऐड किया है, सात से आठ कलियाँ, और उसके बाद ऐड कर दी मैंने ये वेजीज। इन वेजीज को हम थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे एकदम हाई फ्लेम पे, थोड़ा सा क्रंची साइड पे, क्योंकि स्टीम के टाइम भी थोड़ा बहुत सब्जियां इन साइड कुक हो ही जाएंगी। मसालों में बहुत ज़्यादा कोई भी स्पाइसेस नहीं डाले, मैंने डाला है यहाँ पे सिर्फ ब्लैक पेपर पाउडर और इसके साथ मैं ऐड करूँगी सॉल्ट। फिर मैंने इसमें ऐड किया है थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा सोया सॉस। मेरे पास विनेगर अवेलेबल अवेलेबल नहीं था, अदरवाइज़ वो भी मैं ऐड कर देती। तो साइड बाय साइड मैं यहाँ पे momos का आटा भी लगा रही हूँ। पहले मैंने सोचा था हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से कि मैं वीट के momos बनाऊँगी, बट फिर मैंने सोचा अरे यार खा लेते हैं ना एक दिन। तो मैंने यहाँ पे मैदा के ही मोमोज़ बनाने शुरू कर दिए और हमारी स्टफिंग हो गई थी यहाँ पे तैयार तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया और इसे ठंडा होने के लिए रख दिया। तो आटा हमने स्टैंड मिक्सर में लगाया है तो बहुत ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं है और थोड़ी सी देर में ही हमारा आटा लग के रेडी हो गया तो इसे हमने थोड़ी देर के लिए रेस्ट करा दिया। और मैं यहाँ पे बना रही हूँ चटनी, जिसके लिए मैंने जार में लिए हैं लहसुन की कलियाँ आठ से दस, साथ में सोक की हुई लाल मिर्ची ले ली और इसके साथ में मैंने टमाटर को उसका छिलका भी यहाँ पे रिमूव कर दिया और इसे भी ऐड कर दिया मिक्सर जार में। इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे, एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे इसका। तो ये लीजिए यहाँ पे हमारा मिक्सचर तो हो गया है ग्राइंड और इसमें हम एक तड़का भी लगाने वाले हैं। तो तड़के के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में लिया है मैंने रिफाइंड ऑयल, बिल्कुल थोड़ा सा लेंगे। जैसे ही ऑयल हीट हुआ मैंने इसमें ऐड किया है आ, सारा मिक्सचर जो भी हमने बनाया था वो सब ऐड कर लिया। इसको हमें चार से पाँच मिनट तो कुक करना ही है और इसको थोड़ा सा चलाया और फिर इसमें ऐड किया थोड़ा सा सोया सॉस, साथ में ऐड किया है सॉल्ट और ये लीजिए चटनी तो बन के हो गई है तैयार। मोमोज़ घर पे बनाना काफ़ी ट्रिकी रहता है क्योंकि बहुत स्टेप्स होते हैं, वेजेस कट करो, फिलिंग बनाओ और फिल करो, स्टीम करो, चटनी बनाओ, बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन फिर भी मैंने सोचा चलो नहीं नहीं आज तो बनाना ही है मुझे और मैंने यहाँ पे मोमोज़ बना के फिल भी कर दिए। डेढ़ बजे मैंने स्टार्ट किया था बनाना और बनाते हुए चार बज गए। But thanks to my brother कि उसने शूटिंग में काफ़ी हेल्प किया। सो बना तो लिए लेकिन काफ़ी हेडेक हो गया था क्योंकि काफ़ी टाइम बाद इस तरह की कोई लॉन्ग टाइम वाली मैं Cooking कर रही थी। जो भी हो मैंने तो अपनी Cooking की और अपनी क्रेविंग सेटिस्फाई कर दी आज। तो इसी के साथ आज का Vlog एंड करती हूँ। आई होप आप लोगों को Vlog पसंद आया होगा। प्लीज़ प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा अगर थोड़ा सा भी कुछ पसंद आया हो। मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में और कंटिन्यू करूँगी अपना काम। तब तक टेक केयर, बाय बाय।